Hello friends, welcome my channel taste of Gujarat. आज हम बनाने वाले हैं वेजिटेबल से भरपूर veg dum biryani. अगर आपको biryani खाना पसंद है तो एक बार इस तरीके से ज़रूर से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक और शेयर भी कर देना। सबसे पहले दो कप जितने बासमती राइस लिए हैं। biryani का जो राइस आता है उसका मैंने यूज़ किया है, आप कोई भी राइस ले सकते हो। राइस को हम दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश करेंगे। दो से तीन पानी से राइस को वॉश कर लिया है और राइस डूबे उतना पानी डाला है और उसको ढक के दस से पंद्रह मिनट का रेस्ट देंगे, जिससे हमारे राइस खिले खिले बने। अभी वेजिटेबल्स biryani बनाने के लिए वेजिटेबल्स में आधा कप गाजर, आधा कप मटर, सौ ग्राम जितना पनीर जिसको बड़ी साइज़ में काट लिया है, आधा कप फणसी, आधा कप कैप्सिकम, आधा कप फ्लावर और एक कप जितना आलू लिया है। वेजिटेबल्स में आपको जो वेजिटेबल्स पसंद हो वो आप ले सकते हो। एक बाउल के अंदर मैरिनेशन करेंगे वेजिटेबल्स के लिए। आधा कप जितना दही डालेंगे, उसके अंदर हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची, आधी चम्मच गरम मसाला और आधी चम्मच biryani मसाला, जिससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा वेजिटेबल्स में। एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे और सारे मसाले को दही के साथ अच्छे से मिक्स करके मैरिनेशन बना लेंगे। अगर हम ऐसे वेजिटेबल्स को मैरिनेट करते हैं तो वेजिटेबल्स जल्दी से कुक हो जाते हैं। उसके अंदर एक ग्रीन चिली डालेंगे बारीक कटी हुई। अभी सारे वेजिटेबल्स को उसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से सारे वेजिटेबल्स डाल के सारे वेजिटेबल्स को हाथ से मिक्स कर लेंगे दही के साथ। थोड़ी धनिया पत्ती भी डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी उसको ढक के 10 से 15 मिनट का रेस्ट देंगे। अभी राइस बनाएंगे तो एक बड़ी साइज़ की मैंने कढ़ाई ली है, उसके अंदर एक चम्मच जितना तेल डालेंगे। गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम ही रखेंगे और उसके अंदर एक तमालपत्र डालेंगे। उसके अंदर एक चम्मच जीरा। अभी जो भिगोए हुए राइस है उसको पानी के साथ डाल देंगे। मैंने बड़ी कढ़ाई ली है, आप भी बड़े साइज़ का ही बर्तन लीजिएगा क्योंकि हमें अभी राइस को बॉईल करना है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। biryani का जो राइस होता है उसको ज़्यादा पानी में बॉईल करेंगे तो वो बहुत ही अच्छा बनेगा, एकदम खिला खिला। चार ग्लास जितना अभी पानी डालेंगे और गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम ही रखेंगे।
अभी उसके अंदर एक दालचीनी स्टिक डालेंगे, छः से सात लौंग और मरी डालेंगे। खड़े मसाले डालने से राइस बहुत ही फ्लेवरफुल बनेंगे। biryani के अंदर खड़े मसालों का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए इस तरीके से ही बनाना है। तीन से चार मिनट तक राइस को मैंने बॉईल कर दिया है, अच्छे से राइस उबल गए हैं। अभी हम चेक करेंगे कि राइस कितने पके हैं। हमें अस्सी परसेंट ही पकाना है, हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना। इस तरीके से हाथ से टूट जाए तब गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और स्ट्रेनर की मदद से राइस को हम स्टैंड कर देंगे। राइस को हमें स्ट्रेनर में खड़े मसाले के साथ ही स्ट्रेन करना है, उसका जो पानी है वो निकाल देना है। सारे राइस को हम एक प्लेट में निकाल के खुला कर देंगे। अभी biryani बनाने के लिए एक कढ़ाई में आधा कप जितना तेल लिया है और उसके अंदर 10 से 12 काजू डालेंगे और काजू को तेल में उसका लाइट कलर हो जाए तब तक फ्राई करेंगे। काजू अच्छे से फ्राई हो गए, उसको एक प्लेट में निकाल देंगे। उसी तेल में हम ओनियन को फ्राई करेंगे, प्याज को। दो बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने पतली पतले स्लाइस में कट कर लिया है। ओनियन का हमें अभी बिरस्ता बनाना है, जो biryani में बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। उसका कलर चेंज हो जाए तब तक हमें उसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। आपको अगर आप लहसुन और ओनियन नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हो। उसका कलर चेंज हो गया है, उसको एक प्लेट में निकाल देंगे। अभी उसी तेल के अंदर हम biryani बनाने के लिए मसाला करेंगे। खड़े मसाले डालेंगे, एक चम्मच जितना जीरा, दालचीनी, तमालपत्र, लौंग, मरी और जावित्री का फूल लिया है, उसको हम डाल देंगे। दो हरी मिर्च डालेंगे। एक बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने कट कर लिया है, उसको डालेंगे। सारे खड़े मसाले और प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे तेल में। खड़े मसाले डालने से बहुत ही अच्छा biryani का फ्लेवर आएगा। अभी उसके अंदर दो बड़ी साइज़ के टमाटर को मैंने मिक्सर में प्यूरी बना ली थी, उसको डालेंगे और टमाटर की प्यूरी को भी मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका देंगे। तीन से चार मिनट तक हम ढक के उसको पकाएंगे, जिससे उसका कच्चापन चला जाएगा। तीन से चार मिनट हो चुके हैं, चेक कर सकते हो आप, देख सकते हो बहुत ही अच्छे से टमाटर और प्याज का कच्चापन चला गया है। इसके अंदर मसाला करेंगे। मसाले में सबसे पहले हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालते समय ध्यान रखना है, हमने वेजिटेबल्स में और राइस में दोनों में नमक डाला है। आधी चम्मच जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमने जो मैरिनेशन किए हैं वेजिटेबल्स को, उसको डाल देंगे। मैरिनेशन किया हुआ वेजिटेबल्स जल्दी से पक जाता है और उसका टेस्ट भी biryani में बहुत ही अच्छा आता है। सब कुछ अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी उसको ढक के चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका देंगे, जिससे उसका कच्चापन चला जाएगा। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, हम चेक करेंगे। आप देख सकते हो अच्छे से वेजिटेबल्स हमारे पक चुके हैं। अगर आपको वेजिटेबल्स कच्चे लगते हैं तो आप दो से तीन मिनट ज़्यादा पका सकते हो। हम एक आलू को चेक करेंगे, आप देख सकते हो अच्छे से आलू पक गया है। बहुत ही अच्छा हमारा वेजिटेबल्स का जो लेयर है सब्जी वो बन के तैयार हो गई है biryani की। ऐसे ही हमें ग्रेवी वाली ही रखनी है biryani की सब्जी। अब उसके ऊपर हम लेयर बनाएंगे राइस का। राइस भी हमारे बहुत ही फ्लेवरफुल खड़े मसाले के साथ और खिले खिले बने हैं, क्योंकि हमने उसको बॉईल करके पंखे के नीचे रख दिया था फैला के, जिससे वो बहुत ही अच्छे खिले खिले और छूटे छूटे बने हैं। एक लेयर हमें राइस का ऐसे करना है। अभी उसके अंदर हम biryani मसाला स्प्रिंकल करेंगे। अभी हमारी जो लेयर वाली biryani बनेगी बहुत ही अच्छी बनेगी। उसके ऊपर हम एक से दो चम्मच जितना घी डालेंगे। घी डालने से यकीन मानिए बहुत ही फ्लेवरफुल उसका टेस्ट आता है biryani का। उसके ऊपर हम पुदीना की पत्ती डालेंगे, फ्रेश पुदीना। पुदीना का भी अच्छा फ्लेवर आता है। फ्राई की हुई प्याज डालेंगे और बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। और अभी कलर मेरे पास थे तो मैंने अभी रेड और येलो कलर का यूज़ किया है, उसको हम डालेंगे, जिससे हमारी biryani बहुत ही कलरफुल भी बने। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ रेसिपी को like, share and subscribe कर देना। फिर से हम biryani मसाला, घी, पुदीना के पान, रेड और येलो फुल कलर, फ्राई की हुई ओनियन, बारीक कटा हुआ धनिया और हमने जो फ्राई करके काजू रखे थे उसको ऊपर से डाल देंगे। देखने से ही खाने का मन करेगा, उतनी कलरफुल और फ्लेवरफुल biryani बनेगी। अगर आप नॉनवेज नहीं खाते तो इस तरीके से ज़रूर से बनाइएगा, आप नॉनवेज को भी भूल जाएंगे, उतनी टेस्टी biryani बनेगी। biryani को दम देने के लिए एल्यूमिनियम फॉइल से ढक्कन को मैंने कवर कर लिया है। उसके ऊपर भारी चीज़ रख दूंगी, जिससे स्टीम जो है वो अंदर ही रहे और हम हमारी biryani में अच्छा सा दम आ जाए।
अभी एक पैन के ऊपर हम कढ़ाई रख देंगे और गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम रखेंगे। अगर आपके पास कोयला हो तो आप कोयला जला के उसके अंदर घी डाल के आप अच्छे से उसको स्मोक दे सकते हो तो स्मोकी फ्लेवर वाली biryani बनेगी। चार से पाँच मिनट तक मैंने अच्छे से पका लिया है biryani को। अभी हम थोड़ी देर बाद खोलेंगे जिससे उसमें अच्छा सा दम आ जाए। टेस्टी और यम्मी खिली खिली कलरफुल veg biryani रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हो। गर्मा गर्म veg biryani को हम सर्व करेंगे, जिसको आप सलाद, पापड़, रायता, छाछ के साथ एंजॉय कर सकते हो। मेहमान आए तो इस तरीके से ज़रूर से बनाइएगा, बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो like share कर देना। Thank you friends.